तोस्तों आज आपका फिरसी स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में नए जानकारी में प्लीज आपसी रिवेस्ट है मेरा यूट्यूब चैनल जरूर सबस्क्राइब कीजिएगा अगर वीडियो अच्छा लगे, जानकाडी अच्छा लगे, तो कृपिया मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ साथ आप एक लाइक का बटन जरूर दबा दिजिएगा, तो चलिए आज की न्यूज की साथ चलते हैं, क्या है न्यूज में, आज हम बात करेंगे, नन पेमेंट आफ आइडिये, जी हाँ, आइडिये का जो अभी तक BSNL नन एजिकुटिव को नहीं मिला है, उसी के बारे में हम बात करेंगे, कि ये प्रोग्रेस कहां तक है, क्या कब मिलने वाला है, तो चलिए, जेनरल सेक्रेटरी once again speaks to CMD BSNL, जी हा तो चलिए, क्या बात में हुआ है, मैं आपको बताता हूँ, डिटेल से, as regards the payment of IDA to the non-executive, the order of Honorable Kerala High Court is not at implemented, जी हाँ, उसी के बारे में है कि अभी तक IDA जो है, non-executive को अभी तक implemented नहीं हुआ है, जो कि करेला High Court बहुत पहले दे दिया गया है, BSNL EU is continuously taking up this issue, जी हाँ, ये BSNL EU जो है, लगातार इस बात को उठा रहा है, इस issue को उठा रहा है, कौम अभी मन्यू जी है once again spoke to Sri P.K. पुरवार जी हाँ, अभी मन्यू जी जो है, अभी फिर से एक सकस भी किये है, the CMD BSNL told that even a few days ago, the BSNL management has written a letter to the secretary, जी हाँ, BSNL management जो है, एक letter लिखा है, Secretary Telecom को, requesting him to take action, to get information from the DPE, जी हाँ, BSNL management जो है, request किया है, Telecom Secretary से, कि जो please information प्राप्त किजे आप DPE से, regarding the percentage of additional DA that has become paywall to the non-executive of BSNL, जी हाँ, जो DA जो है, वापेवल होगा, non-executive को, कि क्या होगा नहीं होगा, इसके संबंध में जानकारी मांगी है, BSNL management ने, however, no response was received from the DOT, जी हाँ, अभी तक उसका कोई response नहीं आया है, DOT से, stated that the CMD BSNL, जी हाँ, यही CMD BSNL ने, यहाँ तक बात कही है, P.A.B. मन्यूजी को, देखते हैं, DOT से अगर information आता है, तो फिरी, क्या होता है, कि स्टैप की information आती है, मिलेगा या नहीं मिलेगा, या कब मिलेगा, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों,